हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा इंग्लिश का चैप्टर 1.3 करेंगे जिसका नाम है the call of the soil a scent of rice. इसका जो है हम पहले आइस ब्रेकर करेंगे, उसके बाद मार्जिन क्वेश्चन करेंगे और ब्रेनस्टॉर्मिंग सब हम करने वाले हैं। इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर, जरूर देखना। लेकिन चैप्टर स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिलते रहें। इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्लेलिस्ट का लिंक दिया जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला क्या है, discuss the following with your partner and complete the following sentences, one is done for you. देखो एक बोल रहा है हमारे लिए किया गया, बाकी सेंटेंस हमें फिल करना है। तो देखो इसका जो आंसर रहेगा वो ये रहेगा, इस तरीके से आपको फिल करना है। अभी देखो आपको सेकंड में क्या दिया गया है, complete the following web diagram. तो देखो यहाँ पे क्या है, rice varieties available at my grocer shop. तो यहाँ पे जो आपको फिल करना है कुछ इस तरीके से रहेगा, ये इसका कंप्लीट आंसर है। अब देखो आगे क्या दिया गया है, यहाँ पर बोल रहे हैं find out from your, uh, grandparents और parents the names of the vegetables and fruits they had eaten in their childhood and mention how the vegetables and fruits are different from the ones today. तो यहाँ पे देखो नेम ऑफ the vegetable है, यहाँ पे शेप, कलर, टेस्ट। तो इसका जो आंसर रहेगा देखो ये टेबल में कुछ इस तरीके से आपको फिल करना है। ओके, अब देखो सेकंड क्वेश्चन क्या दिया गया है आगे, you might have learned about organic farming, make groups and discuss the difference between conventional farming and organic farming and write it down. तो देखो जो टोब-, अ, टेबल है आपको यहाँ पे कन्वेंशनल फार्मिंग है, यहाँ पे ऑर्गेनिक फार्मिंग है। तो देखो इसका जो आंसर रहेगा कुछ इस तरीके से रहेगा, इस तरीके से आपको टेबल में फिल करना है। बाकी देखो क्या है अगले पेज पे, अगले पेज पे देखो हमारा, उम, जो मार्जिन क्वेश्चन है वो स्टार्ट हो रहा है। पहला क्या है देखो यहाँ पे बोला है guess the meaning of the word lush in this context. तो देखो लश का जो मीनिंग आपको गेस करना है वो ये रहेगा। ओके ठीक है, चलो भी अगले पेज पे चलते हैं। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे मार्जिन क्वेश्चन में, आ, find words related to agriculture. तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो वर्ड्स रहेंगे वो ये आप लिख सकते हो। अब देखो आगे आपको क्या है, the writer disagreed with Moru Dada because, तो इसका आंसर जो रहेगा वो ये रहेगा।
अब आगे क्या है देखो, अगले पेज पे हमें क्या दिया गया है, यहाँ पर बोल रहे हैं the writer wanted to grow the traditional variety of rice because, तो जो रीजन लिखना है आपको वो ये रहेगा। आगे देखो क्या आपको, the writer almost give up hope of finding the desi variety of rice because, तो इसमें आपको ये लिखना है। अभी देखो इसमें क्या है, mention the varieties of rice from the passage. तो पैसेज में जो जो राइस है देखो उसकी जो वेराइटीज है ये आपको दिख रही है, ये है। आगे देखो अगले पेज पे आपको क्या दिया गया है, यहाँ पर बोले list ways in which the government officer cooperated with the author. तो देखो इसका जो आंसर रहेगा, और देखो ये भी find the synonyms of insipid, तो दोनों का आंसर देखो ये रहेगा। ठीक है, अभी आगे देखते हैं। अभी देखो यहाँ पे आपको मार्जिन क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब हम चलते हैं ब्रेनस्टॉर्मिंग पर। ठीक है, तो देखो ब्रेनस्टॉर्मिंग में सबसे पहले आपको क्या दिया गया है, यहाँ पर सबसे पहले आपको read the extract and state whether the following statements are true और false, correct the false statement. तो देखो इसका A B C D E F का जो रहेगा, आपको जो फॉल्स है लिख के करेक्ट करना है और बताना है कौन सा करेक्ट है वो भी बताना पड़ेगा आपको। तो इसका कंप्लीट आंसर ये रहेगा, इस तरीके से आपको लिखना है। अभी अगले पेज पे चलते हैं। देखो यहाँ पे क्या दिया गया है आपको, यहाँ पर बोल रहे हैं complete the flow chart, consider this to be an example of note making, discovery of Kasbai rice. तो देखो यहाँ पे आपको चार्ट कंप्लीट करना है। यहाँ पे अप्रैल 2005 started this, uh, his research for Kasbai rice, बीच में आपको फिल करना है। और यहाँ पे देखो bought Kasbai rice from an Adivasi women in a remote area. तो देखो बाकी के जो, अ, ब्लैंक आपको ये बॉक्सेस दिए गए, इसमें कुछ इस तरीके से आपको फिल करना है। आगे क्या है, read the text and fill in the blanks, one is done for you. यहाँ पे देखो क्या है, ये हमें फिल करना है। पहला क्या दिया गया, the author wanted to grow organic moong. तो देखो हमें ये हमारे चैप्टर में से, अ, रीड करके जो वर्ड आएगा वो फिल करना है। तो देखो इस तरीके से आपको बाकी के रिमेनिंग, अ, सेंटेंसेस में वर्ड डालना है।
ठीक है, अभी आगे देखते हैं। अभी सेकंड में क्या दिया गया है, यहाँ पर आपको बोल रहे हैं list reactions of the agricultural officer to the author's inquiry about Kasbai rice seeds. One is done for you. He had not heard of Kasbai. तो देखो यहाँ पे जो रिएक्शन था एग्रीकल्चरल ऑफिसर का, जब भी आ, हमारे जो ऑथर है उन्होंने कसबाई राइस सीड के बारे में पूछा, तो वो आपको लिखना है यहाँ पर। तो देखो इसका ये आंसर रहेगा। अभी आगे क्या है, go through the text once again and note down Dev Honda's fond memories of Kasbai in your exercise book. One is done for you. तो देखो इसमें जो आपको लिखना है आ, कुछ इस तरीके से लिखना है, ये इसका आंसर रहेगा। ठीक है, अब देखो आगे क्या है आपको, the writer says he grew an awful lot of moong, explain the word awful in in this sentence. तो इसका जो आंसर रहेगा वो ये रहेगा, इस तरीके से आप लिख सकते हो। अब देखो आगे क्या है आपको, the word scent is different from its synonyms aroma, fragrance or perfume. Explain how the word scent in the subtitle scent of the rice has a deeper meaning than perfume or fragrance. Tick phrases having uh, similar meaning from the following. तो देखो यहाँ पे आपको दिया गया है ए बी और अगले पेज पे सी डी ई। तो देखो जैसे आपको लिखना रहेगा इस तरीके से लिखना है, ये इसका कंप्लीट आंसर है। ठीक है, आगे चलते हैं। Read the following sentences. She muttered in reply and we looked at Jeevan for a quick inter interpretation. Uh, these are two complete sentences underlying the above sentence. She muttered in reply, we looked at Jeevan for quick interpretation. तो देखो यहाँ पे जो आपको दिया गया मेन क्वेश्चन आपको देखो नीचे दिया गया है, क्या आपको करना है इसमें, prepare a list of subordinating conjunctions. तो देखो इसका आंसर ये रहेगा, इस तरीके से आप प्रिपेयर कर सकते हो सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। अभी देखो फिफ्थ में क्या दिया गया है, यहाँ पर है आपको planting and growing more crops a year seems to be progress by normal standards but the chapter makes a case against it, give reasons. तो इसका जो आंसर रहेगा वो ये रहेगा।
अब आगे क्या है, describe in about one, uh, 150 words your experience similar to the writers when you pursued something and reached your goal. तो इसका आंसर ये रहेगा। बाकी क्या है, write a blog in about 100 to 150 words on organic farming. तो इसका जो कंप्लीट आंसर रहेगा वो ये रहेगा। अब देखो आगे क्या है, अगले पेज पे चलते हैं। यहाँ पर देखो, write a short paragraph in about 120 words to be used as counter view for the following topic. Buy a bigger cloth for your coat, view section. और देखो यहाँ पर आपको जो लिखना रहेगा वो देखो ये व्यू सेक्शन है, इसका आपको काउंटर व्यू लिखना है। तो इसका देखो कंप्लीट आंसर ये रहेगा। अभी देखो आगे क्या है, organic farming is, is the need of the time और write your views in favour and against the statement. यहाँ पे व्यू, यहाँ पे काउंटर व्यू। तो इसका जो आंसर रहेगा वो ये रहेगा, ये इसका कंप्लीट आंसर है। ठीक है, चलो अभी आगे चलते हैं। सेवन में क्या है, appeal to your classmate to say no to junk food, write an appeal to prefer organic food over junk food. तो इसका कंप्लीट आंसर ये रहेगा। अब आगे क्या है देखो, प्रोजेक्ट्स। क्या है पहला प्रोजेक्ट आपको, plant, plant the seed of a flower और fruit of your choice in a pot और in your garden, note its growth every day and and maintain a diary recording its progress. तो देखो ये तो आपको अपने ओन वर्ड्स में लिखना है, ठीक है। ये आपको एक प्रोजेक्ट दिया गया है, एग्जाम में ऐसा कुछ क्वेश्चन आएगा नहीं, तो आप इसका टेंशन मत लो। आगे बढ़ते हैं हम, जो लास्ट क्वेश्चन है हमारा क्या है, find out more career opportunities in the field of agriculture, organic farming, sales, storage, distribution and marketing research. तो यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या लगेंगे, जॉब अपॉर्चुनिटीज कौन कौन से और वर्क प्रोफाइल, तो आपको लिखना है। यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है, आप इसको अच्छे से जो भी मैंने दिया है लिख लो। हाँ, अभी हम अगले वीडियो में करेंगे हमारा चैप्टर नंबर 1.4 जिसका नाम है पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी, ये करने वाले हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो भी मिले। अगर आपको ये वीडियो जो भी हमने किया अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.